JK First News पर सबका स्वागत है, खुशामदीन है। आज हम हैं ख्वास में, जिस जहां पर इस वक्त हम खड़े हैं ये मेन रोड है जो रोड कनेक्ट करती है कालाकोट से मोगला, मोगला से ख्वास, बीच में पंद्रह पंचायतें ये कनेक्ट करती है ये सिंगल रोड। और ये रोड फिर जाके कोटरंका से भी कनेक्ट होती है। ये सिंगल रोड है जो कि इस पूरे एरिए को, क्योंकि काफ़ी बड़ा एरिया है ये, इस एरिया को देखा जाए यहाँ पर कम से कम चालीस हज़ार जो हैं वो वोटर हैं। अगर जनसंख्या की बात की जाए तो वो कम से कम एक लाख से ऊपर होगी, एक लाख की जनसंख्या। लेकिन अगर आप रोड की हालत देखें तो आप ये कहेंगे कि इससे अच्छा तो गांव की गलियां हैं जिनको लोग खुद संजोते हैं। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पर पहले रोड बनी, लेकिन उसके बाद कोई हालत नहीं देखी गई। इस वक्त का दौर है। यहाँ पर बात करने के लिए हमारे साथ यहाँ पे हम वार्ड नंबर एक जो लट्ठी है वहाँ पर हैं हम। सर, सबसे पहले आप अपना तारुफ करवाएं।
सर मैं हूं पंच मोहम्मद रशीद, वार्ड नंबर एक, पंचायत केरी, तहसील खवास से।
सर, ये जो रोड है हम आए हैं यहाँ पर, जहाँ से हम आए, खस्ता हालत है। एक जो आपका मेन नाला है जिसे आप पट्टी नाला, पट्टी नाला, उस पर अभी तक सर आपका पुल नहीं बना। यहाँ पर जब भी कोई रिप्रेजेंटेटिव आता है, या आप खुद, क्या कभी आपने एडमिनिस्ट्रेशन से या अपने जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्हें कभी बात नहीं की इस चीज़ के बारे में?
सर हमने काफ़ी बार बात की है ये, क्योंकि हमने अपने मंत्रियों से भी बात की, एमएलए से भी बात की। जो आता है वो यही कह के चला जाता है कि हम ये पुल बनाएंगे। अभी तक तो ये पुल बना नहीं है, इसको दस साल हो चुके हैं। वो गाड़ियाँ बीच से जाती हैं और बड़ा मुश्किल से लोग आते जाते हैं। गाड़ियाँ कहीं कई बार बीच में रहती हैं नाले में। बाकी मैं सबसे पहले तो अपने डीसी साहब को आदाब कहना चाहता हूँ। उसके बाद मैं रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूँ कि मोगला से जो रोड पट्टी नाला से होके खवास में जाती है, इसकी हालत तो बहुत खस्ता हाल है। जब कि हमारा कोई आदमी इधर बीमार हो जाता है तो उसको गाड़ी नहीं मिलती है। छोटी गाड़ी इस रोड पे चल नहीं सकती, बड़ी वाली गाड़ी चलती हैं तो ट्रक टिप्पर चलते हैं, बसें चलती हैं, लेकिन छोटी गाड़ी कोई नहीं जाती। इसलिए अगर हमारा कोई आदमी बीमार आ जाता है उसकी डेथ इधर ही हो जाती है। तो इसलिए मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ डी साहब से कि जो ये ग्रिफ ने रोड बनाया था, आठ साल हो चुके हैं इस रोड को बने हुए, आज दिन तक इस रोड को देखने के लिए भी कोई आदमी, कोई ठेकेदार, कोई ग्रिफ वाला नहीं आया। तो मैं ये डी साहब से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो ये रोड बना है इसकी देखभाल की जाए और इसको अच्छे तरीके से बनाया जाए तो ठीक है। हमें पब्लिक की परेशानी है और पब्लिक हमारी जो इतनी है इस वक्त खस्ता हाल है। ये जो कवाटीन में इस वक्त लोग बीमार हैं, कोई किसी को हॉस्पिटल ले जाने के लिए कोई गाड़ी नहीं मिलती है। लिहाजा मैं अर्ज़ करता हूँ, मेरी अर्ज़ है ये आपसे कि इस रोड की देखभाल की जाए और रोड को सही तरीके से ढंग से बनाया जाए, पट्टी नाला में पुल दिया जाए और खवास तक जो रोड है ये सही तरीके से, सही ढंग से कंप्लीट की जाए। और ज़्यादा कुछ नहीं कहने पर मैं इतने पर ही ख़त्म करता हूँ, लिहाजा मेरी ये अर्ज़ है।
तो सर आप सुन रहे थे कि एक ही इनका मुद्दा है कि एक हमें पुल बना दिया जाए और हमारी रोड ठीक कर दी जाए, क्योंकि एक ही रोड है। मेडिकल का केस हो, प्रेगनेंसी का केस हो, डिलीवरी केस हो, और कुछ अगर कोई बुज़ुर्ग अगर बीमार हो जाए उसको ले जाना पड़े तो बड़ी जो खस्ता हालत है रोड की, उस वजह से बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और कई बार बड़े सारे अपनों को खोना भी पड़ता है। और इन लोगों का दर्द यही जान सकते हैं, हम नहीं जान सकते, क्योंकि हमने शायद उतने लोगों को ना खोया हो जितने का ये बोझ लेके दिल पे चढ़ रहे हैं। और आज ये मीडिया के सामने आए हैं अपने आला अधिकारियों से, अपने जो इनके हमारे सारे एडमिनिस्ट्रेशन है, जो गवर्नर साहब हैं, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि सर इन लोगों को देखें, क्योंकि ये लोग तब ही बाहर निकलते हैं जब पानी सर से ऊपर हो। और इस वक्त कहा जाए तो इनके कई लोग पानी के सर से ऊपर, कई लोग चल भी चुके हैं। तो इन लोगों को देखें और इनकी समस्याओं का समाधान करें। cameraman -Vishal Sharma के साथ मैं Deepak Sharma, JK First News, Kotranka, Rajouri.